Hello students, welcome to study 24 Udaipur. आज के इस वीडियो लेक्चर में हमारा टॉपिक है Monopoly and Supply Curve, एकाधिकार एवं पूर्ति वक्र। सबसे पहले अगर हम बात करें तो जो एकाधिकारी होता है उसका पूर्ति वक्र नहीं होता है, ठीक है। जो monopolist है, किसी वस्तु का केवल एक ही उत्पादक होता है, उसे हम कहते हैं monopolist या Monopoly हम कह सकते हैं। तो Monopoly मार्केट में जो monopolist हैं उसका Supply curve नहीं होता है, पूर्ति वक्र नहीं होता है। तो पूर्ति वक्र क्यों नहीं होता है उसके बारे में आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहले अगर हम पूर्ति वक्र की बात करें तो जो पूर्ति वक्र होता है वो क्या दर्शाता है, किसी वस्तु की कीमत और जो उत्पादन की मात्रा बाजार में बेची जाती है, ठीक है। एक वस्तु की कीमत और बाजार में बेची जाने वाली उत्पादन की मात्रा, इन दोनों के बीच में संबंध को दर्शाता है कौन, पूर्ति वक्र, ठीक है। जो Supply curve होता है वो क्या दर्शाता है, प्राइस और सप्लाई, ठीक है। जो भी उत्पादन किया गया है उस उत्पादन की मात्रा जो बाजार में बेची जाएगी उसको हम क्या कहते हैं, सप्लाई कहते हैं। तो वस्तु की पूर्ति और कीमत के बीच में जो संबंध होता है वो किसके द्वारा दर्शाया जाता है, पूर्ति वक्र के द्वारा। तो जब हम परफेक्ट कंपटीशन की बात करें, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की बात करें, तो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में क्या होता है, जो पूर्ति वक्र है, Supply curve है, वो होता है। लेकिन एकाधिकार बाजार में Supply curve पूर्ति वक्र नहीं होता है। अब देखिए, सबसे पहले हम पूर्ण प्रतियोगिता के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद में हम देखेंगे कि एकाधिकार बाजार में पूर्ति वक्र क्यों नहीं होता है। देखिए, जब हम पूर्ण प्रतियोगिता की बात करते हैं तो पूर्ण प्रतियोगिता में क्या होता है, जो एआर कर्व है और एमआर कर्व हैं, दोनों क्या होते हैं, एक्स एक्सिस के पैरेलल होते हैं, हॉरिजॉन्टल होते हैं। और जो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट है, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में क्या होता है, फर्म जो है वो कीमत स्वीकारक होती हैं, प्राइस टेकर होती हैं। इसलिए क्या होता है, कीमत और वस्तु की पूर्ति के बीच में संबंध पाया जाता है, ठीक है। जो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार है उसमें पूर्ति वक्र पाए जाना, पूर्ति वक्र मतलब कीमत और उत्पादन की मात्रा के बीच में संबंध पाया जाता है। क्यों पाया जाता है, क्योंकि उसमें क्या होता है, फर्म कीमत स्वीकारक होती है और वस्तु का जो मांग वक्र होता है वो एक्स अक्ष के समानांतर होता है, हॉरिजॉन्टल होता है, क्षैतिज होता है, या जिसको हम क्या कह सकते हैं, पूर्णतया लोचदार कह सकते हैं। अब देखिए, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में ये हमारा हो गया है सीमांत लागत वक्र हो गया।
और जो संतुलन की स्थिति है वो कहाँ पे होगी, इस ई बिंदु पे संतुलन होगा, जहां पे वस्तु की कीमत कितनी है ओ से लेकर पी और उत्पादन की मात्रा कितनी है ओ से लेकर क्यू है। अब देखिए पूर्ण प्रतियोगिता में क्या होता है, वस्तु की जो कीमत है वो किसके बराबर होती है, सीमांत आगम के बराबर होती है, मार्जिनल रेवेन्यू के बराबर होती है। जो प्राइस है वो किसके इक्वल होगी, सीमांत आगम के बराबर होती है, मार्जिनल रेवेन्यू के बराबर होती है। और जब हम अधिकतम लाभ की बात करें तो लाभ अधिकतमकरण के लिए क्या कंडीशन है कि जो मार्जिनल रेवेन्यू है सीमांत आगम वो किसके बराबर होने चाहिए, सीमांत लागत के बराबर होने चाहिए। ठीक है, संतुलन की स्थिति में अधिकतम लाभ के लिए क्या कंडीशन होती है कि जो सीमांत आगम है वो सीमांत लागत के बराबर होने चाहिए। जो हमारी कंडीशन फुलफिल हो रही, पूरी हो रही, कहाँ पे हो रही है, इस ई बिंदु पे हो रही है, जहां पे उत्पादन की मात्रा कितनी है ओ से लेकर क्यू और वस्तु की कीमत कितनी है ओ से लेकर पी। अब देखिए अगर हम मान लेते हैं कि अगर मांग में शिफ्ट हो जाता है, मतलब मांग अगर बढ़ जाती है तो मांग बढ़ने से क्या होगा, कीमत जो है वो भी परिवर्तित हो जाएगी और जो नई कीमत होगी मांग बढ़ने से वो क्या होगी, थोड़ी ऊंची होगी, मतलब ऊपर की तरफ होगी। यहाँ पे ये नई कीमत हो गई, कौन सी हो गई है, P1 हो गई है। और नया जो संतुलन बिंदु होगा वो कहाँ पे होगा, इस बिंदु पे होगा जिसको हमने नाम दे दिया E1। अब देखिए ये तो आपका E बिंदु है और ये हो गया E1 बिंदु, तो इन बिंदुओं को हम मिला देंगे। ये मार्जिनल कॉस्ट कर्व है, सीमांत लागत वक्र है जो वस्तु का पूर्ति वक्र है। क्लियर हो गया। तो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में तो क्या है, ये जो सीमांत लागत वक्र है वो वस्तु का पूर्ति वक्र है। ठीक है, पूर्ति वक्र को कौन दर्शाएगा, सीमांत लागत। और यहाँ पर अगर हम देखें जो उत्पादन की मात्रा है वो बढ़ के क्या हो गई है, क्यू से Q1। प्राइस जो कीमत है वो P से P1 हो जाती है, तो वस्तु की पूर्ति क्या हो गई, Q से Q1 हो गई है। तो पूर्ति वक्र क्या दर्शाता है, कीमत और पूर्ति के बीच में धनात्मक संबंध को, जो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में तो होता है, लेकिन एकाधिकार बाजार में ऐसा नहीं होता है। क्योंकि देखिए एकाधिकार बाजार में क्या होता है, जो मांग वक्र है या जिसको हम एआर वक्र कह सकते हैं वो नीचे की ओर गिरता हुआ होता है, और सीमांत आगम वक्र जो होता है मार्जिनल रेवेन्यू कर्व वो भी एक तरह से क्या होता है, नीचे की ओर गिरता हुआ होता है। लेकिन जो सीमांत आगम वक्र है एमआर वक्र, वो एआर वक्र से नीचे की ओर होता है। और लाभ अधिकतमीकरण के लिए क्या होता है, एकाधिकार में जो एकाधिकारी हैं वो प्राइस को मार्जिनल कॉस्ट के बराबर नहीं करेगा। अधिकतम लाभ के लिए क्या कंडीशन होती है जो सीमांत आगम है वो सीमांत लागत के बराबर होने चाहिए। देखिए पूर्ण प्रतियोगिता में तो क्या होता है कि जो एआर है और एमआर दोनों बराबर होते हैं, इस वजह से जो एआर है वो एमसी के बराबर होता है, ठीक है। सीमांत लागत कीमत के बराबर हो जाती है पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में। लेकिन एकाधिकार बाजार में क्या होता है, एमआर जो है सीमांत आगम वो कीमत के बराबर नहीं होता है। इसलिए क्या होता है, जो एकाधिकारी हैं वो अपने लाभ को अधिकतम करने के लिए क्या करेगा, जहां पे मार्जिनल रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट के बराबर है वहीं पर वो एक तरह से क्या होगा, अधिकतम लाभ की प्राप्ति होगी। और यदि अब मांग वक्र जो है वो शिफ्ट हो जाए, जैसे कि मांग वक्र जो है ऊपर की ओर अगर शिफ्ट हो जाता है तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, जो कीमत में परिवर्तन है, ठीक है, वो एक तरह से हम सही तरीके से नहीं दर्शा सकते। मतलब कीमत और उत्पादन या जो पूर्ति है उसके बीच में संबंध को हम सही रूप से व्यक्त नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इस डायग्राम को हम आगे समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। आगे हम दो डायग्राम बनाएं और फिर हम देखेंगे कि जो एकाधिकारी है उसके लिए पूर्ति वक्र क्यों नहीं होता है। तो इसको हम क्या कह सकते हैं, कीमत और उत्पादन के बीच में संबंध नहीं होता है। और जब कीमत और उत्पादन में संबंध नहीं होगा, मतलब कीमत और पूर्ति के बीच में अगर संबंध नहीं होगा तो क्या होगा, एकाधिकारी के लिए पूर्ति वक्र भी नहीं होगा। क्योंकि पूर्ति वक्र क्या प्रदर्शित करता है, विभिन्न कीमतों पर पूर्ति की जाने वाली विभिन्न मात्राओं को प्रदर्शित करता है कि जब वस्तु की कीमत पांच रुपए है उस समय जो उत्पादक हैं वो कितनी इकाइयां बेचना चाहता है, कीमत बढ़कर अगर दस रुपए हो जाए तो उस समय जो उत्पादक है वो कितनी मात्रा उत्पादित करेगा और उसको विक्रय करेगा, कितनी पूर्ति करेगा। कीमत और बढ़ जाए तो वो कितनी मात्रा को उत्पादित करके विक्रय करने का प्रयास करेगा। मतलब कीमत और पूर्ति के बीच में जो संबंध होता है उसको पूर्ति वक्र के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। लेकिन ये कीमत और पूर्ति या कीमत और उत्पादन की मात्रा के बीच में जो संबंध है वो एकाधिकार की स्थिति में नहीं हो पाता है, ठीक है। पूर्ति वक्र की जो अवधारणा है वो कब लागू होती है, जब फर्म का वस्तु की कीमत पर किसी प्रकार का कोई नियंत्रण नहीं होता है, उसे दिया हुआ मान लेती है, ठीक है। जैसा किसमें होता है, पूर्ण प्रतिस्पर्धा में, क्योंकि पूर्ण प्रतिस्पर्धा में हमने पढ़ा था कि वस्तु की जो कीमत है वो दी हुई है ये, और जो फर्म होती हैं वो कीमत स्वीकारक होती हैं, फर्म का वस्तु की कीमत पर कोई नियंत्रण नहीं होता है। और ऐसी स्थिति होने पर ही क्या होगा, पूर्ति वक्र की जो अवधारणा है वो काम करेगी। तो पूर्ति वक्र अगर एकाधिकार में नहीं होता है, इसके प्रमुख कारण क्या है कि एकाधिकार में अगर मांग में परिवर्तन हो जाता है तो उससे कीमत में परिवर्तन हो जाएगा, लेकिन उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन नहीं हो, ऐसा भी हो सकता है। मतलब मांग में परिवर्तन से कीमत में परिवर्तन हो जाएगा और उत्पादन की मात्रा क्या रहे, स्थिर रहे।
लेकिन जो पूर्ति वक्र है वो तो क्या दर्शाएगा, कीमत और पूर्ति के बीच में संबंध को दर्शाएगा, ठीक है। कीमत और उत्पादन की मात्रा के बीच में संबंध दर्शाएगा कि कीमत अगर पांच रुपए है उसमें उत्पादन की मात्रा कितनी है, दस इकाइयां। कीमत बढ़ के अगर दस हो जाती है तो पूर्ति मात्रा भी क्या होगी, बढ़ जाएगी। लेकिन एकाधिकार में हम क्या बोल रहे हैं कि मांग में अगर परिवर्तन हो जाता है, मांग अगर बढ़ जाती है तो उत्पादन की मात्रा क्या होगी, स्थिर भी रह सकती है। मतलब पहले अगर दस इकाइयों का उत्पादन हो रहा है और कीमत बढ़ के अगर पांच से दस हो जाए तब भी उत्पादन की मात्रा वही है। इसका मतलब यहाँ पे पूर्ति वक्र की जो अवधारणा है वो काम नहीं कर रही है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कीमत में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं हो, लेकिन जो उत्पादन की मात्रा है, पूर्ति की जाने वाली मात्रा है, बाजार में बेची जाने वाली मात्रा है, उसमें परिवर्तन हो जाए। तो कीमत पांच रुपए है और उत्पादन की मात्रा कितनी है, दस इकाइयां, और कीमत अगर पांच रुपए है लेकिन उत्पादन की मात्रा बढ़ के कितनी हो गई है, पंद्रह इकाइयां हो जाए, या घट के पांच इकाइयां हो जाए। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि मांग अगर घटे बढ़े, ठीक है, उससे कीमत और उत्पादन की दोनों मात्रा जो है वो क्या हो सकती हैं, घट बढ़ सकती हैं। तो इस स्थिति में हम कह सकते हैं कि जो पूर्ति वक्र की अवधारणा है वो यहाँ पे अप्लाई लागू नहीं होती है। अब देखिए इसको समझने के लिए हम इन दो स्थितियों को लेते हैं। सबसे पहले हमने लिया है, ये हमारा ओ वाई अक्ष है, ये हमारा ओ एक्स अक्ष है और ये फर्म का एम आर वक्र है और ये है ए आर वक्र, या जिसको हम क्या कह सकते हैं, मांग वक्र कह सकते हैं, ठीक है। ये ए आर वक्र है या मांग वक्र है फर्म का, और ये है फर्म का एम आर वक्र, और ये है मार्जिनल कॉस्ट, सीमांत लागत वक्र। और संतुलन के लिए क्या जरूरी है, जो मार्जिनल रेवेन्यू है वो मार्जिनल कॉस्ट के बराबर होने चाहिए। सीमांत आगम और सीमांत लागत बराबर होने चाहिए, जो कहाँ पे है, इस ई बिंदु पे है। और ऐसी स्थिति में अगर हम देखें तो जो कीमत है, ठीक है, देखिए सबसे पहले जो हमारा मांग वक्र है वो कौन सा है, डी वन है, ये वाला है, थोड़ा आप ध्यान रखिए, ये वाला हमारा मांग वक्र है सबसे पहला वाला, ठीक है। फर्स्ट हमारा जो मांग वक्र है वो कौन सा है, डी वन, ये वाला, और ये हमारा एम आर वक्र है पहला वाला, और ये हो गया मार्जिनल कॉस्ट, ये हो गई संतुलन की स्थिति, जहां पे वस्तु की कीमत कितनी है सर्वप्रथम ओ से लेकर पी वन है, ठीक है। ये ध्यान रखिए, प्रारंभिक स्थिति जो है उसमें वस्तु की कीमत क्या है, ओ से लेकर पी वन है इतनी, और संतुलन कहाँ पे है, ई बिंदु पर, और उत्पादन की मात्रा कितनी है, ओ से लेकर एम। अब देखिए अगर मांग बढ़ जाए तो मांग के बढ़ने से क्या होगा, हमारा जो पहले वाला मांग वक्र है वो है आपका ये डी वन, अब अगर मांग बढ़ जाती है तो मांग बढ़ने से क्या होगा, मांग वक्र जो है हमारा नया मांग वक्र बन गया है, कौन सा बन गया है, D2। D1 जो है वो प्रारंभिक मांग वक्र है और D2 जो है वो मांग बढ़ने के बाद में नया मांग वक्र बना। और इस नए मांग वक्र के कारण जो सीमांत आगम है वो नहीं हो जाती हमारी कौन सी, MR2। ठीक है, मांग बढ़ने से मांग वक्र क्या हो गया है, D2, और सीमांत आगम वक्र अब नया बन के क्या हो गया है, MR2। लेकिन संतुलन की स्थिति के लिए क्या जरूरी है, जो MR है वो MC के बराबर होना चाहिए, जो कहाँ पे है, उसी ई बिंदु पे है जहां पे उत्पादन की मात्रा कितनी है, पहले वाली O से लेकर M मात्रा ही, मतलब जब वस्तु की कीमत OP1 थी उस समय संतुलित उत्पादन की मात्रा कितनी थी, O से लेकर M। मांग बढ़ने से मांग वक्र D2 हो गया है और जो सीमांत आगम वक्र है वो MR2 हो गया है। लेकिन इस स्थिति में वस्तु की कीमत बढ़ के अब कितनी हो गई है, OP2। ठीक है, वस्तु की कीमत बढ़ के कितनी हो गई है, OP2। लेकिन उत्पादन की जो मात्रा है वो पहले जितनी है O से लेकर M ही है। इसका मतलब क्या हो गया कि OP1 कीमत पर पूर्ति कितनी है, O से लेकर M, और कीमत बढ़ के OP2 हो जाए तब भी पूर्ति कितनी है, O से लेकर M है। इसका मतलब क्या हो गया कि दो विभिन्न कीमतों पर एक समान उत्पादन या पूर्ति हो रही है, जो पूर्ति वक्र के द्वारा हम प्रदर्शित नहीं कर सकते। मतलब दो कीमतें, OP1 कीमतें, OP2 कीमतें, लेकिन दोनों कीमतों पर उत्पादन की जो मात्रा है, पूर्ति की जाने वाली मात्रा जो है वो क्या है, समान है। तो ऐसा संभव नहीं हो सकता है पूर्ति वक्र के द्वारा। इसी तरीके से अगर हम दूसरा डायग्राम देखें, ठीक है, ये हमारा दूसरा डायग्राम है। इस डायग्राम में अगर हम देखें तो जो प्रारंभिक मांग वक्र है वो हमारा है D1 ये वाला, और प्रारंभिक जो सीमांत आगम वक्र है वो क्या है, MR1 है हमारा। और जो संतुलन की स्थिति है वो मार्जिनल कॉस्ट और मार्जिनल रेवेन्यू, क्योंकि देखिए संतुलन के लिए क्या जरूरी है, MR बराबर क्या होना चाहिए, MC, मार्जिनल रेवेन्यू, सीमांत आगम और सीमांत सॉरी सीमांत आगम और सीमांत लागत मार्जिनल कॉस्ट दोनों क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए, जो कहाँ पे है, इस E1 बिंदु पे है। अब ऐसी स्थिति में अगर हम देखें उत्पादन की मात्रा कितनी है, OM1, और वस्तु की कीमत का जो निर्धारण हुआ वो कितना हुआ है, OP। OP कीमत पर, OP कीमत पर वस्तु की उत्पादन की मात्रा कितनी है, O से लेकर M1। अब देखिए यदि मांग बढ़ जाती है तो मांग बढ़ने से क्या होगा, मांग वक्र जो है वो D1 से क्या बन जाता है, अब D2 ये बन जाता है।
और मांग अगर बढ़ जाएगी, मांग वक्र अगर D2 बन जाएगा, मतलब मांग वक्र का मतलब जो AR वक्र है वो अब क्या बन गया है, ऊपर D2 बन गया है। तो इस स्थिति में जो सीमांत आगम वक्र है वो भी क्या होगा, परिवर्तित होके हो जाएगा हमारा MR2। और नया जो संतुलन बिंदु पहले कहाँ पे था, इस E1 बिंदु पे था। अब नया संतुलन बिंदु कहाँ पे स्थापित हो जाएगा, इस E2 बिंदु पे हो जाएगा, जहां पे उत्पादन की मात्रा कितनी है, O से लेकर M2 है, जबकि कीमत कितनी है, O से लेकर P है। मतलब पहले वाली कीमत है, उसी कीमत पर उत्पादन की जो मात्रा है वो अब कितनी है, OM2। इसका मतलब यहाँ पे क्या हुआ है कि पहले वाली जो कीमत है OP, उस पर पहले उत्पादन की मात्रा कितनी थी, OM1, लेकिन अब मांग बढ़ने के कारण कीमत में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। कीमत तो क्या है, पहले वाली है, OP है, लेकिन उत्पादन की जो मात्रा है वो बढ़ के कितनी हो गई है, OM2 हो गई है। इसका मतलब यहाँ पे क्या हुआ, एक ही कीमत पर उत्पादन की दो मात्रा हैं, मतलब कोई एक निश्चित मात्रा नहीं है। जबकि पूर्ति वक्र के लिए क्या जरूरी होता है, एक कीमत पर एक निश्चित मात्रा होनी चाहिए। इसलिए हम कह सकते हैं कि जो एकाधिकार बाजार होता है उसमें पूर्ति वक्र नहीं होता है।